जय हिंद साथियों, आज हम लोग आवेश से संबंधित सभीobjective प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला है, आवेश कौन सी राशि है? तो आवेश एक व्युत्पन्न भौतिक राशि है या आवेश एक अदिश राशि है? तो आवेश कौन सी राशि है? अदिश राशि। आवेश कौन सी राशि है? अदिश राशि। इसी को आप व्युत्पन्न भौतिक राशि भी कह सकते हैं। आवेश को या तो व्युत्पन्न भौतिक राशि रहेगा तो व्युत्पन्न लगाइए, या अदिश राशि है तो अदिश राशि लगाइए। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? तो आवेश का एसआई मात्रक जो है वह आपका कूलम्ब होता है। क्या होता है? कूलम्ब होता है। आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? कूलम्ब होता है। आवेश का एसआई मात्रक कूलम्ब होता है। ठीक है, तीन नंबर क्वेश्चन है, आवेश का बीमा ज्ञात करें। तो आप याद रखिएगा, आवेश का जो बीमा होता है वह होता है ए टी। ए टी क्या होता है? आवेश का बीमा ए टी। इसी को I T भी कहा जाता है। इसी को क्या लिख दिया जाता है? I T. याद रखिएगा, आवेश का बीमा ए टी या I T, A T या I T. ठीक है, आवेश का बीमा ए टी या I T. ठीक है, नेक्स्ट है चार नंबर, इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण के कारण उत्पन्न प्रभाव को क्या कहते हैं? तो इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण के कारण उत्पन्न प्रभाव को आवेश कहते हैं। क्या कहते हैं? आवेश कहते हैं। आंसर क्या हो जाएगा? आवेश होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कहता है आवेश कितने प्रकार के होते हैं? तो आवेश प्रकृति के आधार पर दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। अब कौन-कौन है? पहला धनात्मक आवेश, पहला पॉजिटिव चार्ज, दूसरा निगेटिव चार्ज, यानी धनात्मक आवेश और ऋणात्मक आवेश। आवेश कितने प्रकार के? दो प्रकार के, पहला धनात्मक और दूसरा ऋणात्मक। ठीक ना। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। छह नंबर क्वेश्चन है, किसने बताया कि आवेश दो प्रकार के होते हैं? तो बेंजामिन फ्रैंकलिन ने बताया है। किसने बताया है? बेंजामिन फ्रैंकलिन ने। फ्रैंकलिन, फ्रैंकलिन ने बताया कि आवेश दो प्रकार के होते हैं। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने बताया कि आवेश दो प्रकार के होते हैं। ठीक है, चलिए सेवन तक देख लिए। अब हम लोग सिक्स तक देख लिए हैं। सेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? <coughs> सेवन नंबर क्वेश्चन कहता है, आवेश के रैखिक घनत्व का एसआई मात्रक क्या है? आवेश के रैखिक घनत्व का एसआई मात्रक जो है वह कूलम्ब प्रति मीटर है। आवेश के रैखिक घनत्व का एसआई मात्रक क्या है? कूलम्ब प्रति मीटर, कूलम्ब प्रति मीटर। नेक्स्ट है, आवेश के रैखिक घनत्व का बीमा को लिखें। आवेश के रैखिक घनत्व का जो बीमा होता है वह होता है L inverse T A.
L inverse T A. आप याद रखेंगे L inverse T into A, L inverse T A, L inverse T A, ठीक ना। आवेश के रैखिक घनत्व का बीमा क्या हो गया? L inverse T A. अब नौ नंबर है, आवेश के रैखिक घनत्व बराबर फॉर्मूला क्या होता है? तो वह होता है क्यू बट्टे एल, क्यू बट्टे एल, क्यू बट्टे एल। आवेश के रैखिक घनत्व बराबर फॉर्मूला क्या होता है? क्यू बट्टे एल होता है, यानी आवेश बट्टा लंबाई, ठीक ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है दस नंबर क्वेश्चन, आवेश के पृष्ठ घनत्व का एसआई मात्रक ज्ञात कीजिए। तो आवेश के पृष्ठ घनत्व का एसआई मात्रक क्या होता है? याद रखिएगा कूलम्ब प्रति मीटर स्क्वायर। आवेश के पृष्ठ घनत्व का एसआई मात्रक क्या होता है? कूलम्ब प्रति मीटर स्क्वायर होता है। नेक्स्ट है, आवेश के पृष्ठ घनत्व का बीमा लिखें। तो याद रखिएगा आवेश के पृष्ठ घनत्व का बीमा होता है L inverse two T A, L inverse two T A होता है, ठीक ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहीं से एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, अगर आपसे पूछे कि आवेश के रैखिक घनत्व बराबर फॉर्मूला क्या होगा, आवेश के रैखिक घनत्व को जो है हम लोग सिग्मा से सूचित करते हैं। किससे सूचित करते हैं? सिग्मा। और सिग्मा बराबर फॉर्मूला होता है क्यू बट्टे ए। सिग्मा बराबर फॉर्मूला क्या होता है? क्यू बाय ए। क्या होता है? क्यू बाय ए, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है आवेश का आयतन घनत्व। आवेश का आयतन घनत्व, ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन देखिएगा। आवेश का आयतन घनत्व का एसआई मात्रक ज्ञात करें। तो आवेश के आयतन घनत्व का एसआई मात्रक होता है कूलम्ब प्रति मीटर क्यूब। आवेश के आयतन घनत्व का एसआई मात्रक क्या होता है? कूलम्ब प्रति मीटर क्यूब, कूलम्ब प्रति मीटर क्यूब, कूलम्ब प्रति मीटर क्यूब, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है आवेश के आयतन घनत्व का बीमा ज्ञात करें, ठीक है। तो इसका बीमा होता है L inverse three T A, L inverse three T A, याद रखिएगा। आवेश के आयतन घनत्व का जो बीमा होता है वह होता है आपका L inverse three T A, L inverse three T A. उसके बाद है आवेश के आयतन घनत्व बराबर फार्मूला क्या होगा? तो वह होता है आवेश बट्टा आयतन, क्यू बाय we. आवेश के आयतन घनत्व को हम लोग रो से सूचित करते हैं। किससे? रो से। और रो बराबर फॉर्मूला होता है क्यू बट्टे भी। रो बराबर फॉर्मूला क्या होता है? क्यू बट्टे भी। यानी आवेश के आयतन घनत्व बराबर फॉर्मूला क्या होगा? क्यू बट्टे भी होगा। क्या होगा? क्यू बट्टे भी होगा।
ठीक है, तो चलिए आज हम लोग आवेश से संबंधित जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न बन रहा था इसे देख लिए हैं। अब अगले वीडियो में हम लोग इससे आधारित शॉर्ट क्वेश्चन को भी देखने का प्रयास करेंगे और अगले टर्म को पढ़ेंगे। हाँ तो साथियों, यदि आप नए हैं, आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर ओल्ड स्टूडेंट हैं तो इस चैनल को क्या करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि आपके सभी दोस्त इस चैनल के माध्यम से पढ़ सके, ज्ञान प्राप्त कर सके और इस परिवार को भी आगे बढ़ा सके।